Hello friends, my name is Megha Balani and welcome to all of you. दोस्तों, आज हम जो है Voice का फिफ्थ क्लास पढ़ने वाले हैं और आज हमारा ये लास्ट क्लास है। आज हमारा टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा। तो टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले बच्चों की जो कुछ क्वेरीज हैं, जो क्वेश्चंस हैं, उनके आंसर दे देते हैं कि बहुत से बच्चों का कंसर्न है कि मैम प्लीज़ आप हमें बुक पढ़ाइए। तो देखो बेटा, मैं बुक पढ़ा देंगे, पढ़ा भी देती, बट वहाँ पर बुक्स में जो है सभी के लिए डिफरेंट डिफरेंट वेरिएशंस हैं, सभी का बुक जो है वो थोड़ा डिफरेंट चलता है। तो बुक को अभी हमने होल्ड पे रखा है। बुक आप अपने एंड से करना स्टार्ट कर दीजिए कि किस तरह से आप उसे कवर करते हो। हम जो है पहले Grammar पोर्शन करेंगे, उसके बाद जितना भी आपका पैसेज है या लेटर एप्लीकेशंस है, इन सभी को करेंगे। उसके बाद देखेंगे अगर बुक से कुछ संबंधित लगता है कि हाँ करना बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है, तो हम उस पर बात करेंगे। अदरवाइज बुक जो है अभी होल्ड पर है, हम अभी Grammar पोर्शन ही कंप्लीट करेंगे, ठीक है। और दूसरी चीज़, Voice के बाद जो बच्चों का बहुत ज़्यादा कंसर्न है कि मैम हमें डायरेक्ट इनडायरेक्ट करवाइए, तो बिल्कुल इस Voice के बाद जो हमारा नेक्स्ट क्लास है वो डायरेक्ट इनडायरेक्ट के लिए है। और जो भी जितने भी बच्चे हैं जिन सभी का कंसर्न है कि मैम इलेवेंथ के लेवल का कराइए, तो वो सारी चीज़ें उसमें कवर होंगी उस टॉपिक में। और इलेवेंथ का टॉपिक भी डायरेक्ट इनडायरेक्ट है, तो आप सभी लोग नेक्स्ट जो टॉपिक है उसको देखिएगा, जिस किसी के भी कोर्स में ये है, ठीक है। तो बात करते हैं, ये शायद दो पॉइंट जो थे यही ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे, बच्चों का कंसर्न इनके लिए था, बुक के लिए बहुत ज़्यादा था कि मैम बुक कराइए। तो बुक को अभी हम होल्ड पे रखेंगे, पहले हम Grammar पोर्शन कंप्लीट करेंगे जितना भी Grammar है, उसके बाद देखते हैं कि क्या हो सकता है बुक में। मैं प्रॉमिस नहीं कर रही हूँ कि मैं बुक करवाऊंगी, लेकिन मैं ये भी नहीं कह रही हूँ कि नहीं करवाऊंगी। देखेंगे क्या सिचुएशन है, कब तक हमारा Grammar पोर्शन कंप्लीट होता है, उसके बाद विचार करेंगे, ठीक है। तो बढ़ते हैं, आज हमारा Passive Voice का लास्ट क्लास है। इससे पहले हमने क्या-क्या पढ़ा था हम उसको थोड़ा सा ब्रशअप कर लेते हैं कि क्या-क्या देखा था हमने। तो देखो, सबसे पहले हमने Voice के रूल्स को समझा था, जो हमारी फर्स्ट क्लास थी, और वहाँ पर हमने टेंस वाइज भी देखा था कि टेंस वाइज भी कुछ कुछ चीज़ें चेंज होती है। फिर लास्ट के उसके बाद की जो दो क्लासेस थी हमने उनमें टेंस वाइज चेंजेस करना सीखे थे कि किस किस टेंस में हम किस तरह से चेंज करते हैं। देन हमने स्पेसिफिक रूल देखे थे, जहां पर हमने देखा था कि इन्फिनेटिव होता है अगर हमारा सेंटेंस, तब हमें उसे कैसे चेंज करना है, या फिर हमारा डब्ल्यू एच वर्ड में सेंटेंस होता है तब हम उसे कैसे चेंज करते हैं। आज जो हम पढ़ने वाले हैं वो हमारा पढ़ने का जो लास्ट जो हमारे पॉइंट्स हैं वो तीन पॉइंट हैं जिनको हम पढ़ेंगे। तो फर्स्ट है कि क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। पहली चीज़ हम पढ़ने वाले हैं verb with two object. Two object मतलब जब हमने पहले पहले जब पहले क्लास में जब पढ़ा था तब हमने समझा था कि ऑब्जेक्ट दो टाइप के होते हैं, एक होते हैं डायरेक्ट, एक होते हैं इनडायरेक्ट। अगर मान लो एक सेंटेंस में दोनों ऑब्जेक्ट आ जाएंगे तब हम कैसे Passive Voice बनाएंगे, ठीक है। दूसरी चीज क्या आती है, Double passive. Double passive क्या होता है, एक सेंटेंस ना होके दो सेंटेंस होंगे और वो दोनों सेंटेंस किससे जुड़े होंगे, किसी एक कंजक्शन से जुड़े होंगे। कंजक्शन मतलब दोनों सेंटेंस को जोड़ने के लिए वो एंड लगा होगा और दो सेंटेंस अलग अलग होंगे। जब इस तरह से कंजक्शन लगा हो, एंड लगा हो, तब हमें क्या करना है, उन दोनों का Passive Voice कैसे बनता है वो देखेंगे। थर्ड हम देखने वाले हैं passive voice of imperative sentence. Imperative sentence कैसे होते हैं, जहां पर हम क्या करते हैं, किसी को रिक्वेस्ट करते हैं, किसी को ऑर्डर देते हैं, किसी को एडवाइस देते हैं। इस टाइप के सेंटेंस को हम किस तरह से चेंज करेंगे वो देखेंगे। हमने इससे पहले मॉडल Verb में भी देखा था कि मॉडल Verb में हम कैसे चेंज करते हैं, तो कुछ कुछ ये चीज़ें देखेंगे, उसके बाद हमारा पैसिव कंप्लीट है। ठीक है, अब समझते हैं पहला जो टॉपिक है हमारा Verbs विथ टू ऑब्जेक्ट। ठीक है, टू ऑब्जेक्ट, जब भी टू ऑब्जेक्ट बोला जाता है तो माइंड में क्या आना चाहिए, दोनों ऑब्जेक्ट आने चाहिए। कौन कौन से होते हैं, एक हमारा होता है डायरेक्ट ऑब्जेक्ट और दूसरा होता है हमारा इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट। हमने पढ़ा था कि डायरेक्ट ऑब्जेक्ट हम कैसे फाइंड करते हैं, ठीक है, जब हम कैसे क्वेश्चन करते हैं व्हाट से और हुम से। जब हम क्वेश्चन करते हैं डायरेक्ट एंड डायरेक्ट में व्हाट या फिर हुम से, तो हमें हमारा आंसर मिलता है। जब आंसर मिलता है तो वो हमारा डायरेक्ट ऑब्जेक्ट होता है, यानी काम का प्रभाव जिस पे पड़ रहा है, जो भी आप काम कर रहे हो, जो भी आपकी Verb है, उसका इफेक्ट जिस पे पड़ता है वो हमारा डायरेक्ट ऑब्जेक्ट होता है। इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट होता है उस काम का प्रभाव उस दूसरे किस पे पड़ रहा है, वो हमारा इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट होता है। कैसे होता है, एक सेंटेंस से देख लेंगे फिर और क्लियर हो जाएगा। तो पहला एग्जाम्पल क्या दे रखा है, Active Voice में जब हम बात करते हैं, he gave me a purse, वह मुझे क्या देता है, पर्स देता है। अब यहाँ पे हमें फाइंड करना है कि हमारा डायरेक्ट ऑब्जेक्ट कौन सा है और इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट कौन सा है। तो क्वेश्चन कैसे करते हैं, ही गेव व्हाट, उसने क्या दिया, उसने क्या दिया, पर्स दिया, तो पर्स हो गया हमारा डायरेक्ट ऑब्जेक्ट। ठीक है, ही गेव व्हाट पर्स, किसे दिया, फॉर हुम, किसे दिया, किसको दिया, मी, तो मी हो गया हमारा इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट। ठीक है, इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट। तो डायरेक्ट ऑब्जेक्ट, इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट, अगर आपके सेंटेंस में डायरेक्ट और इनडायरेक्ट दोनों आ जाएगा तब क्या करेंगे, तब हमें करना है हमारा जो पैसिव बनेगा वो दोनों से बनेगा, एक बार इनडायरेक्ट से बनेगा, एक बार डायरेक्ट से बनेगा। हम किसी से भी बना सकते हैं, हमें सिर्फ एक बार ही बनाना है। अगर सेंटेंस इस टाइप का अगर आ जाता है एग्जाम में तो हमें एक ही बार सेंटेंस बनाना है, फिर आप जिससे भी बनाना चाहो। मैंने दोनों टाइप के सेंटेंस बनाए हैं ताकि आपको पता चले कि किस तरह से हमको बनाना है। ठीक है, तो फर्स्ट देखते हैं कि फर्स्ट हमने कैसे बनाया। फर्स्ट हमने बनाया है he gave me a purse. अब यहाँ पे हमने अभी ऑब्जेक्ट क्या लिया है, हमने डायरेक्ट ऑब्जेक्ट को लिया है। ठीक है, तो ऑब्जेक्ट जो होता है वो एज अ सब्जेक्ट आ जाता है। ठीक है, सब्जेक्ट लगा देंगे। अब यहाँ देखो गेव दे रखा है, ये क्या है, गिव की सेकेंड फॉर्म है, तो गिव, गिव की सेकेंड फॉर्म है, दैट मीन्स यहाँ पे कौन सा टेंस यूज हुआ है, यहाँ पे पास्ट यूज हुआ है। अगर पास्ट यूज हुआ है तो क्या करना है, Verb लेनी है। कौन सी लेंगे, पास्ट की ही लेंगे। क्या ले लेंगे, वॉज ले लेंगे। ठीक है, कंटिन्यूअस की जो Verb है वो ले लेंगे, वॉज या वर। तो ए पर्स, एक पर्स की बात हुई है तो वॉज लगाएंगे, तो वॉज लगा दिया। अ पर्स वॉज, देन क्या लगाते हैं हम, Verb की थर्ड फॉर्म लगाते हैं। अ पर्स वॉज, गिव की क्या, गिव की क्या हो जाएगी, थर्ड फॉर्म। गिव की थर्ड फॉर्म होती है गिव गेव गिवन, तो गिवन आ जाएगा थर्ड फॉर्म। नेक्स्ट आपको क्या करना है, जो भी आपका नेक्स्ट इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट बच गया है उसे आप लगा देंगे मी, तो मी के साथ क्या लगाएंगे हम, टू लगाएंगे, टू मी। बाय, बाय कौन है, हिम, किसके द्वारा दिया जा रहा है, ही के द्वारा, तो ही का ऑब्जेक्ट क्या हो जाएगा, हिम। एक तो बन गया किससे, जब हमने डायरेक्ट ऑब्जेक्ट लिया। लेकिन अगर इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट से बनाना चाहें तो बिल्कुल बना सकते हैं। कैसे बनाएंगे, ये इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट में क्या दे रखा है, मी दे रखा है। अब ये, ये क्या है, ये एक ऑब्जेक्टिव केस है, लेकिन हमें जब पैसिव बनाना है तो हमें अगर ऑब्जेक्ट को एज अ सब्जेक्ट लेके जाना है तो हमें क्या करना पड़ेगा, मी का भी सब्जेक्टिव केस लेना पड़ेगा। और मी का सब्जेक्टिव केस क्या होता है, आई और मी, ये होता है सब्जेक्टिव केस और ये होता है ऑब्जेक्टिव केस। तो मी एक ऑब्जेक्टिव में दे रखा है, अभी ऑब्जेक्ट एज अ ऑब्जेक्ट दे रखा है, तो हमको क्या करना पड़ेगा, हमको मी को सब्जेक्टिव केस बनाना पड़ेगा क्योंकि हम उसे एज अ सब्जेक्ट यूज करने वाले हैं। तो मी का सब्जेक्टिव केस क्या आ जाएगा, आई आ जाएगा, ठीक है, आई लगा देंगे। आई के बाद क्या लगाएंगे, Verb क्या लगानी है, वॉज या वर में से लगानी है तो वॉज लगाएंगे, आई वॉज, उसके बाद आ जाएगा गिवन, गिवन के बाद क्या आएगा, ए पर्स, जो बच गया है हमारा वो सभी लिखना है। उसके बाद हम क्या लगाते हैं, बाय लगा के हमारा जो एजेंट होता है, जो सब्जेक्ट होता है, उसे एज अ ऑब्जेक्ट लिखते हैं, ठीक है। तो क्या बनाएंगे, हमारे पास जो हमने अब इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट लिया है तो I was given a purse by him, ठीक है, इस तरह से बनेगा दूसरा पैसिव। कैसे, I was given a purse by him. जो भी आपकी Verb है उसके बाद जो भी आपका डायरेक्ट बना रहे हो तो इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट बच गया होगा तो उसे लगा देंगे, और अगर इनडायरेक्ट से बना रहे हो तो डायरेक्ट ऑब्जेक्ट को बाद में लगा देना Verb के, ठीक है। अब एक और सेंटेंस देख लेते हैं कैसे, Rahim teaches us English. Rahim जो है वो हमें क्या पढ़ाता है, इंग्लिश पढ़ाता है। अब यहाँ कैसे फाइंड करना है देखते हैं। रहीम टीचेस, रहीम पढ़ाता है क्या, व्हाट, क्या पढ़ाता है, इंग्लिश पढ़ाता है, तो इंग्लिश हो जाएगा हमारा डायरेक्ट ऑब्जेक्ट, ठीक है। रहीम टीचेस अस तो हो गया इंग्लिश, किससे, किससे पढ़ाता है, हुम, फॉर हुम, तो ये हो गया अस जो है ये हो गया हमारा इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट, ठीक है, इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट। क्या पढ़ाता, किस, क्या पढ़ाता है, इंग्लिश पढ़ाता है। किससे पढ़ाता है, हमें पढ़ाता है, अस, हमें पढ़ाता है। तो वी का अस, यहाँ पे देखो वी का अस क्या ऑब्जेक्टिव केस यूज हुआ है। वी एक सब्जेक्टिव केस होता है और उसका ऑब्जेक्टिव केस क्या होगा, अस, ठीक है। अब देखो बनाना शुरू करते हैं। हम बनाते हैं, देखो कैसा पहला सेंटेंस बनाया है इंग्लिश से, यानी डायरेक्ट ऑब्जेक्ट से ही बनाया है पहला। कैसे बना, इंग्लिश। अब इंग्लिश टीचर्स, एस या ई एस लगा है Verb में, जब एस या ई एस लगा होता है तो वो कौन सा होता है, प्रेजेंट सिंपल होता है। अगर प्रेजेंट सिंपल है तो वहां से क्या निकालनी है, प्रेजेंट कंटिन्यूअस की सिर्फ और सिर्फ हेल्पिंग Verb उठानी है। वो कौन सी होती है, इज एम आर। अब इज एम आर में से आपके सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग देख लो क्या है, इंग्लिश है, इंग्लिश की बात हो रही है, एक सब्जेक्ट की बात हो रही है सिंगुलर, तो इज लग जाएगा, ठीक है, इज लगा देंगे। इंग्लिश इज टीच, अब सिंपल हो गया, एस हट गया वहां से। टीच, टीच का क्या हो जाएगा, थर्ड फॉर्म टॉट, तो इंग्लिश इज टॉट, कहाँ नेक्स्ट क्या बच रहा है हमारा, इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट बच रहा है, अस लगा दिया by Rahim. Rahim as it is किसी का नाम है तो उसे चेंज नहीं करते हैं, एज इट इज लिख देते हैं। यहाँ अगर कोई प्रोनाउन होता तो हम उसको चेंज करके उसका ऑब्जेक्टिव केस लेते हैं, लेकिन नाम दे रखा है तो नाम में कोई चेंज नहीं होता है, नो चेंज, तो एज इट इज उठा के बाय रहीम लिख देंगे। अब दूसरा क्या है, दूसरा कैसे बन सकता है, दूसरा बन सकता है इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट से, और इनडायरेक्ट कौन सा है, अस है। अब इस अस को बनाना है आपको Passive Voice में, वो आपके लिए है, वो आपका होमवर्क है कि आप इसे कैसे बनाते हो। ये बना के मुझे कमेंट सेक्शन में लिखिएगा कि मैम इसका जो पैसिव है वो इस तरह से बनेगा। देखें कि आपको समझ में आ रहा है कि कैसे ऑब्जेक्ट का सब्जेक्टिव ले रहे हैं, सब्जेक्टिव को एज ऑब्जेक्टिव बना रहे हैं। तो यहाँ पर ये जो अस है, अब अस से कैसे बनाओगे, क्या लगाओगे, वो आपके ऊपर है, ये आपका होमवर्क है। कमेंट सेक्शन में इस होमवर्क को करके बताइएगा कि कैसे इस सेंटेंस को आपने फ्रेम किया है, इसका पैसिव कैसे बनाया है। तो जो अस है उसका क्या लोगे, जैसे मैंने मी का यहाँ पे क्या लिया था सब्जेक्टिव केस, ऐसे ही अस का सब्जेक्टिव केस क्या होगा उसे लेकर अपनी Verb को सेट करके फिर आप इस सेंटेंस को बनाओगे किस तरह से कि जब हम एज ए इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट उसको बनाएंगे तो वो कैसे बनेगा। ये आपके लिए होमवर्क है, मैंने नहीं किया है, आपके लिए छोड़ा है, ठीक है। ऐसे छोटे छोटे होमवर्क मैं आपको बीच बीच में देती रहूँगी, एक साथ पूरा दे देते हैं तो थोड़ा सा कन्फ्यूजन भी हो सकता है, बाद में भी है, एक्सरसाइज भी है, लेकिन एक ये होमवर्क ये भी है आपके लिए कि यहाँ पे आपको इसका पैसिव बनाना है, ठीक है। तो ये तो हो गया क्या, जब डायरेक्ट और इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट यानी दो ऑब्जेक्ट आपके सामने दे रखे हों, गिवन हो। अब जो दूसरा पॉइंट है वो है Double Passive. Double Passive क्या होता है, जब सेंटेंस, दो सेंटेंस होंगे डिफरेंट डिफरेंट, वो किसी कंजक्शन के साथ जुड़े होंगे, मतलब एक सेंटेंस होगा उसमें सब्जेक्ट होगा, Verb होगी, ऑब्जेक्ट होगा, फिर दूसरा एक सेंटेंस होगा जो क्या होगा, उसमें भी Verb होगी, ऑब्जेक्ट होगा, और वो दोनों सेंटेंस किसी कंजक्शन यानी एंड के साथ जुड़े हुए होंगे। तो जब भी इस तरह के सेंटेंस होंगे तो हमारा पैसिव भी क्या बनेगा, दो बार बनेगा, इसीलिए इसे हम क्या कहते हैं, Double Passive कहते हैं। अब Double Passive कैसे बनता है, पहले एग्जांपल देख लेते हैं, वहां से क्लियर ज्यादा होगा। देखो फर्स्ट एग्जांपल देखते हैं, the thief broke into the house and took away the ornaments. Thief यानी कि चोर, चोर क्या करता है, दरवाजा तोड़, घर तोड़ता है और घर तोड़कर क्या कर लेता है, वहां से ऑर्नामेंट्स यानी आभूषण लेके चला जाता है। अब यहाँ देखते हैं सेंटेंस को समझो कि सेंटेंस में क्या क्या दे रखा है। सबसे पहले चीज दे रखा है, देखो यहाँ पे एंड दे रखा है, यानी दो सेंटेंस आपस में जुड़े हुए हैं, ठीक है। अब यहाँ पे सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट फाइंड कर लेते हैं कि सब्जेक्ट कौन कौन सा है, ऑब्जेक्ट कौन कौन सा है, क्योंकि जब पैसिव बनाना है तो सबसे मेन काम तो इन्हीं का ही होता है, ठीक है। ये हो गया हमारा सब्जेक्ट द थीफ, ये ब्रोक जो है ये हमारी Verb है, ठीक है। उसके बाद ये इनटू क्या है, ये एक प्रेपोजिशन है, जो हमने देखा था कि Verb के साथ अगर प्रेपोजिशन लगी होती है तो जब हम उसका पैसिव बनाते हैं तो Verb की थर्ड फॉर्म के साथ हम प्रेपोजिशन को उसके साथ ऐड कर देते हैं। उसके बाद द हाउस क्या है, ऑब्जेक्ट है। कैसे फाइंड किया वो हमें पता है। थीफ ने ब्रोक किया, क्या किया, हाउस किया, तो हाउस क्या हो गया हमारा Object हो गया। नेक्स्ट एंड दे रखा है, एंड के बाद फिर देखो टुक अवे। टुक अवे क्या है, एक फ्रेजल Verb है, ठीक है, फ्रेजल Verb है। टुक मतलब ले जाना, तो यहाँ पे टुक कौन सा है, टेक का सेकंड फॉर्म दे रखा है टुक। उसके बाद दे रखा है द ऑर्नामेंट, तो ये तो हो गई Verb और ये क्या हो गया, द ऑर्नामेंट्स हो गया हमारा ऑब्जेक्ट, ठीक है। टुक क्या हो गया हमारा Verb हो गया। अब यहाँ देखो सब्जेक्ट एक है, Verb दो है, ऑब्जेक्ट भी दो है, और वो क्या कैसे जुड़े हुए हैं, एंड से जुड़े हुए हैं। तो पहले हम क्या करेंगे, पहले एंड से पहले वाला सेंटेंस फ्रेम कर देंगे, उसके बाद हम एंड के बाद वाला फ्रेम करेंगे, और दोनों में क्या बनेगा, पैसिव बनेगा, इसलिए इसको Double Passive कहते हैं। देखो कैसे बनेगा। सबसे पहले यहाँ देखें ऑब्जेक्ट, तो ऑब्जेक्ट क्या दे रखा है, हाउस दे रखा है, तो द हाउस को आगे लगा देंगे। सेकंड अब देखना है कि टेंस कौन सा है, टेंस है हमारा ब्रोक दे रखा है, ब्रेक का सेकंड फॉर्म दे रखा है, दैट मीन्स ये क्या है, पास्ट सिंपल है। पास्ट सिंपल है तो क्या करना है, पास्ट कंटिन्यूअस की Verb उठानी है, वॉज या वर में से। अब हाउस जो है वो हमारा सिंगुलर है तो वॉज लगा देंगे। The house was broke, broke break की सेकंड फॉर्म है, हमें थर्ड फॉर्म चाहिए, तो ब्रेक ब्रोक ब्रोकन, तो ब्रोकन लगा देंगे। उसके बाद जो भी आपकी प्रेपोजिशन है उसे ऐड करके बाय लगाएंगे, थीफ नहीं अभी नहीं लगाएंगे, सब्जेक्ट जो है वो सेंटेंस के बाद में आएगा तो उसे बाद में देखेंगे। उसके बाद आपको एंड लगाना है, क्योंकि एक सेंटेंस तो कंप्लीट हो गया, सिर्फ सब्जेक्ट छोड़ना है, बाकी कंप्लीट हो गया। अब लगा देंगे एंड। एंड के बाद फिर हमें क्या करना है, यहाँ के सेंटेंस को देखें तो यहाँ पे ऑब्जेक्ट क्या है, ऑर्नामेंट्स, कि वो आभूषण लेके गया था, तो ऑर्नामेंट्स ऑब्जेक्ट को हम पहले लिख देंगे। अब ऑर्नामेंट्स बहुत ज़्यादा हैं और सेंटेंस एक ही चल रहा है, यहाँ पे भी टेक की सेकंड फॉर्म दे रखी है, दैट मीन्स ये भी पास्ट का ही है, और पास्ट में भी कौन सा लेना है हमें। अब ऑर्नामेंट्स बहुत ज़्यादा हैं तो हमें Verb भी कैसे लेनी होगी, प्लूरल लेनी होगी, तो हम वॉज की जगह अब क्या लेंगे, वर लेंगे। The ornaments were took, take की सेकेंड फॉर्म है, हमें थर्ड फॉर्म चाहिए तो हम लिख देंगे टेकन अवे। अब यहाँ पे देखो बाद में हमारा सब्जेक्ट दिखेगा कि द थीफ है, तो हमें उसे लगाना चाहिए, बाय थीफ करना चाहिए। देखते हैं कैसे सेंटेंस, देखो हमने सेंटेंस पूरा कंप्लीट देख लिया कि कैसे कैसे हम इसको यूज करेंगे, हमने सेंटेंस पूरा देख लिया, लेकिन एक चीज जो है वो हमें कंफ्यूज कर रही है, वो कंफ्यूज ये कर रही है कि हमने बाय थीफ क्यों नहीं लिखा है। तो देखो जब मैंने आपको पहले समझाया था कि कई बार हम जो है हमारा सब्जेक्ट जो है एज अ एजेंट यानी एज अ ऑब्जेक्ट नहीं लिखते हैं, क्योंकि हमें पता होता है कि काम करने वाला कौन है, किसके बारे में बात हो रही है। तो घर को तोड़कर आभूषण को लेके जाने वाला कौन होता होगा, एक चोर ही है। जैसे हम कहते हैं कि किसी चोर को पकड़ने वाला कौन होगा, पुलिस होता है, ठीक है। तो जब भी इस तरह के जो आपको समझ में आते हैं, जो सब्जेक्ट आपको अंडरस्टूड हैं, उन सभी के लिए हम क्या करते हैं, हम सब्जेक्ट को बाय के साथ नहीं लगाते हैं। अगर आप लगा भी देंगे तो वो रॉन्ग नहीं होगा, गलत नहीं होगा, लेकिन जब हमें पता होता है कि सब्जेक्ट अंडरस्टूड होता है तब हम नहीं लगाते हैं, ठीक है। तो आप यहाँ बाय थीफ लगाएं तो भी ठीक है, नहीं लगाएंगे तो भी बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। नेक्स्ट सेंटेंस एक और देख लेते हैं कि किस तरह से डबल होता है। अब आपको थोड़ा थोड़ा क्लियर हो गया होगा कि किस किस तरह से हमने सेंटेंस को देखा। तो दूसरा सेंटेंस देखें तो दूसरा सेंटेंस क्या है, वो भी थोड़ा इसी टाइप का है। लिखा है he read the letter and tore it. He read the letter मतलब उसने लेटर पढ़ा और टोर मतलब होता है फाड़ना, ठीक है, और फाड़ दिया। तो यहाँ दो सेंटेंस बन रहे हैं एंड के साथ, ये रहा एंड। तो कैसे बनेगा, सबसे पहले ये सब्जेक्ट है, ये हमारी Verb है, ये हमारा Object है, उसके बाद एंड एक कंजक्शन है, कंजक्शन के बाद फिर से ये Verb दे रखी है और ये हमारा Object दे रखा है। अब बनाना शुरू करते हैं, कैसे बनाएंगे। अगर आपको समझ में आ गया है पहला सेंटेंस तब तो बहुत अच्छी बात है, आप इसको बना के देखिए। नहीं आता है तो एक बार और प्रैक्टिस देख लेंगे कि किस तरह से बनाया। सबसे पहले द लेटर हमारा Object है, उसे उठा के पहले लगा देंगे। रेड दे रखा है, रीड रेड रीड, तो ये क्या है, रीड की सेकंड फॉर्म है, तो सेकंड फॉर्म है, लिखा वही जाता है, सिर्फ पढ़ा जाता है रेड। तो यहाँ पर इसका क्या लेंगे, हमें थर्ड फॉर्म लेना है, ले लेंगे। और ये सेकंड फॉर्म दे रखी है, सेकंड फॉर्म दे रखी है तो क्या है, ये पास्ट है। पास्ट में हम क्या लेंगे, पास्ट की Verb ले लेंगे, कौन सी, वॉज या वर। तो द लेटर, एक लेटर की बात हो रही है, द लेटर वॉज, देन हमको पता है क्या बनेगा, सेंटेंस देख लेते हैं। The letter was read and, क्योंकि हमें सब्जेक्ट अभी नहीं लेना है, सब्जेक्ट हम बाद में लेंगे, एंड टोर इट। अब इट ये हमारा Object है, इसको उठा के पहले लगा देंगे इट, इट वॉज, क्योंकि इट भी क्या है, सिंगुलर है, तो इसके साथ भी हम क्या लगाएंगे, वॉज। इट वॉज, टोर की थर्ड फॉर्म हो जाएगी टोर, टोर्न, तो टोर्न बाय, अब ये जो सब्जेक्ट है ये बाय हिम आ जाएगा, यानी दोनों सेंटेंस के लिए सब्जेक्ट तो एक कॉमन था तो उसे हम लास्ट में लगा देंगे बाय हिम। अगर यहाँ भी आप देखते थीफ के लिए तो आप यहाँ पे भी बाय हिम लगा, बाय थीफ लगा सकते थे, वो भी रॉन्ग नहीं होता, लेकिन हमें सब्जेक्ट अंडरस्टूड होता है इसलिए हम नहीं लगाते, ठीक है। आई थिंक Double Passive है वो भी क्लियर हो गया होगा। जब भी दो सेंटेंस होंगे और किसी एंड के साथ वो जुड़े हुए होंगे तब हमें दोनों पैसिव बनाने, इसलिए हम इसे Double Passive कहते हैं। अब तीसरा देखा था हमने कि इंपेरेटिव सेंटेंस। पहली चीज इंपेरेटिव सेंटेंस क्या होते हैं, हमारे माइंड में इंपेरेटिव सेंटेंस आते ही हमारे माइंड में एक इमेज बननी चाहिए कि इंपेरेटिव सेंटेंस क्या होंगे, किसी को एडवाइस दे रहे होंगे, किसी को ऑर्डर दे रहे होंगे, किसी को सजेशन दे रहे होंगे, बट पहचानेंगे कैसे मैम कि वो इंपेरेटिव है, कैसे सेंटेंस पता चलेगा। तो जब भी ऐसे सेंटेंस होंगे तो वो स्टार्ट होते होंगे हमेशा आपकी Verb के साथ। जब भी इंपेरेटिव सेंटेंस होते हुए वो सारे के सारे अपनी मेन Verb जो होती है उनसे स्टार्ट होते हैं, ठीक है। देख लेते हैं कैसे। इंपेरेटिव सेंटेंस का पहला पॉइंट क्या है कि जब इंपेरेटिव सेंटेंस में हम किसी को क्या एक्सप्रेस कर रहे हो, कमांड दे रहे हो या फिर ऑर्डर दे रहे हो, उस समय हमें कैसे हमारा सेंटेंस को फ्रेम करना है। तो पहले स्ट्रक्चर देख लेते हैं, उसके बाद हम इसका एग्जाम्पल देखेंगे। तो पहला देखिए Active Voice. जब भी आप Active Voice की बात करते हो, मतलब सिंपल सेंटेंस में बात करोगे, तब यहाँ पे क्या होगा, कोई Verb दे रखी होगी। मैंने कहा था ना कि मेन Verb से स्टार्ट होगा, यही पहचान है इंपेरेटिव की, कि जब भी आपका इंपेरेटिव सेंटेंस होगा वो किसी मेन Verb से ही स्टार्ट हो रहा होगा, कोई सब्जेक्ट नहीं होगा, कोई इसके साथ हेल्पिंग Verb नहीं होगी, सीधा Verb से, मेन Verb से स्टार्ट हो रहा होगा, ठीक है। Verb होगा, देन हमारा Object होगा, उसके बाद कोई अदर वर्ड्स होंगे।
यानी सब्जेक्ट होगा ही नहीं, और सब्जेक्ट नहीं होगा वो हमें पता है, जब हमने बात की थी कब, जब हम सब्जेक्ट फाइंड करते थे, तो इंपेरेटिव सेंटेंस ऐसे सेंटेंस होते हैं जहां अंडरस्टूड होता है कि जो भी बात कही जा रही है वो सामने वाले को कही जा रही है, और इसीलिए उसके लिए हमेशा हम सब्जेक्ट क्या रखते थे, यू। इंपेरेटिव सेंटेंस के लिए हमेशा यू ही सब्जेक्ट होता है, ठीक है। कोई भी सेंटेंस हो, कैसा भी सेंटेंस हो, अगर वो अपनी Verb के साथ स्टार्ट हो रहा है तो उसके लिए हमेशा हमारा सेंटेंस का जो यूज़ किया जाता है वो सब्जेक्ट यूज़ किया जाता है यू, क्योंकि काम जो भी कह रहे हो आप, जो भी ऑर्डर दे रहे हो, किसको दे रहे हो, सामने वाले को दे रहे हो, तो यू इसके लिए सब्जेक्ट होता है। Verb हमको पता चल गया, ऑब्जेक्ट और बाकी के अदर वर्ड्स कुछ होते होंगे वो आ जाते हैं सेंटेंस में ऐड हो जाते हैं। अब इसी का अगर पैसिव बनाएंगे तो पैसिव का स्ट्रक्चर क्या होगा देख लेते हैं भाई क्या है। अगर पैसिव बनेगा तो करना क्या है, हमें लगाना है सबसे पहले लेट। क्या लगाना है, लेट लगाना है, ठीक है। कब, जब हम दे रहे हैं ऑर्डर या कमांड, यानी किसी को ऑर्डर दे रहे हैं, जैसे कहते हैं ना गेट आउट, बाहर चले जाओ, तो ये क्या है, एक ऑर्डर है, ठीक है। शट द डोर, दरवाज़ा बंद कर दो, ये भी क्या है, एक ऑर्डर है, ठीक है। तो यहाँ पर लेट, लेट क्या है, एक, जब भी आप पैसिव बनाओगे अगर कमांड या ऑर्डर दिया जा रहा है तो हम लेट से सेंटेंस लिखेंगे। उसके बाद जो भी आपका ऑब्जेक्ट दे रखा है उस ऑब्जेक्ट को लिख के ऑब्जेक्ट के बाद हम लगाएंगे बी, क्योंकि लेट के साथ हम बी को लगाते हैं। तो लेट, लेट के बाद जो भी आपका सब्जेक्ट है, सो जो भी आपका ऑब्जेक्ट है एक्टिव में वो एज अ सब्जेक्ट आएगा, जो हमें पता है कि हम पैसिव में ऐसे ही करते हैं, तो ऑब्जेक्ट जो है वो एज इट इज़ यहाँ पे आ जाएगा। लेकिन यहाँ पे चेंज नहीं करना है कि ऑब्जेक्टिव केस है तो उसका सब्जेक्टिव लेना है, आपको ऑब्जेक्ट का ऑब्जेक्ट उतारना है। देन आपको बी लिखना है, बी के बाद Verb की थर्ड फॉर्म होगी, जो भी आपको यहाँ पे स्टार्टिंग में Verb दे रखी होगी उसका थर्ड फॉर्म लिख के अदर वर्ड्स लिख देंगे। सेंटेंस देखते हैं, सेंटेंस से और ज़्यादा क्लियर होगा, क्योंकि जब भी हम स्ट्रक्चर देखते हैं तो एक माइंड में पिक्चर बन जाती है कि हाँ ऐसा ऐसा कुछ होगा। अब आगे देखते हैं एग्जाम्पल से, एग्जाम्पल से बहुत ज़्यादा क्लियर होता है, एक रिलेट कर पाते हैं हम चीज़ों को, इसलिए बहुत सारे एग्जाम्पल लेने से जो भी अंडरस्टैंडिंग है वो ज़्यादा क्लियर होती है। देखो पहला एग्जाम्पल देखते हैं, bring a glass of water. Bring मतलब लाना, अ ग्लास ऑफ वाटर, मेरे लिए एक ग्लास ले आओ। तो आप किसी को ऑर्डर दे रहे हो कि पानी का ग्लास लाओ, तो यहाँ ब्रिंग, ब्रिंग क्या है, हमारी Verb स्टार्ट हो रही है, मेन Verb, ठीक है। उसके बाद क्या दे रखा है, हमारा ऑब्जेक्ट है, ये पूरा का पूरा क्या है, ऑब्जेक्ट है। क्या लाने के लिए कहा जा रहा है, ग्लास ऑफ वाटर। तो ये हो गया ऑब्जेक्ट, ये हो गया Verb. अब अदर वर्ड्स कुछ है नहीं तो ठीक है, कोई बात नहीं, हम सेंटेंस में भी नहीं लगाएंगे। अब बनाना क्या है, जब इसका पैसिव बनाना है तो पहली चीज कही थी कि लेट लगाना है, ठीक है, लेट लगा देंगे। उसके बाद जो भी आपका ऑब्जेक्ट है वो रखना है, देन हमें बी लगाना है, उसके बाद हमारी Verb की थर्ड फॉर्म आ जाएगी। देखते हैं कैसे, let a glass of water be, bring की थर्ड फॉर्म क्या होती है, ब्रॉट, तो ब्रॉट लगा दिया, ठीक है। दिमाग की बत्ती जल गई, क्योंकि अब इसके बाद अगर आपको समझ में आ गया कि हाँ ये चीज़ ऐसे होती है, तो कैसे पता करोगे कि भाई इसमें क्या है, ऑर्डर है या फिर एडवाइस है, वो आपको सेंटेंस देख के फील करना होगा कि यहाँ पे क्या चीज़ कही जा रही है। अगर गेट आउट कहा जा रहा है तो वो प्यार से तो कहा नहीं जा-, जाएगा, रिक्वेस्ट तो की नहीं जाएगी, वो वहाँ पे क्या कहा जा रहा होगा, एज अ ऑर्डर कहा जा रहा होगा, कमांड दिया जा रहा होगा। तो अगर ऐसी चीज़ है तो हमें क्या लगाना है, अगर ऑर्डर और कमांड लगता है कि कहा जाता है जिसमें आपको फील हो रहा है कि यहाँ पे ऑर्डर दिया जा रहा है, तो आप ऑर्डर लगा दो। अगर आपको कमांड लगता है कि नहीं ये आपका एडवाइस है तो उसका रोल अभी देखेंगे कि एडवाइस में कैसे होता है। तो bring a glass of water, ये तो उससे देख के लग रहा है कि पानी का ग्लास लाने के लिए कह रहे हैं, तो वो ऑर्डर ही हुआ, ठीक है। तो यहाँ पे let a glass of water be brought. एक और सेंटेंस देख लेते हैं। सेकंड है ओपन द विंडो, खिड़की खोलो। अब यहाँ पे भी क्या कहा जा रहा है, ऑर्डर दिया जा रहा है। ऐसे ही शट द डोर, यहाँ भी क्या कहा जा रहा है, ऑर्डर दिया जा रहा है। तो ओपन द विंडो, तो ये क्या है, हमारी Verb है, ठीक है, ये है हमारा ऑब्जेक्ट। पहचान तो एक ही है कि हमेशा चाहे कैसा भी हो, एडवाइस होगा, चाहे सजेशन होगा, चाहे ऑर्डर होगा, कुछ भी होगा, हमेशा Verb जो होगी मेन Verb से ही स्टार्ट होगा। ये तो हमारी पहचान है। बस आपको देखना है कि सेंटेंस कैसा है, जिस तरह का सेंटेंस होगा उस तरह की चीज़ों को हम अप्लाई करेंगे। तो यहाँ पे अभी भी ऑर्डर ही लग रहा है, ओपन द विंडो, तो ये क्या हो गया, ये भी एक ऑर्डर फॉर्म में हो गया। अब यहाँ पे भी क्या करेंगे, पहले लेट लगा देंगे, उसके बाद हमारा ऑब्जेक्ट लगा देंगे द विंडो, देन हमको क्या लगाना है, बी लगा के Verb की थर्ड फॉर्म लगानी है। Simple, let the window be opened, ठीक है। अब एक और, अब ये तो हो गया हमारा इन्फिनेटिव, सॉरी इंपेरेटिव सेंटेंस जहां पर हम कमांड या ऑर्डर देते हैं। अब दूसरा टाइप देखते हैं, अगर मान लो एडवाइस हो, एडवाइस लग रहा हो, तब क्या करते हैं, अगर आपको इंपेरेटिव सेंटेंस में ऐसा फील होता हो कि सामने वाला हमें कोई एडवाइस दे रहा है, तो उसके लिए हमें स्ट्रक्चर क्या फॉलो करना होता है। पहले तो एक्टिव देख लेते हैं। Active Voice एक जैसा ही होगा, Verb होगी, ठीक है, और ऑब्जेक्ट होगा, उसके बाद अदर वर्ड्स होंगे, ठीक है। अब हमें बनाना है जब एडवाइस की तरह, तो आप किसी को अगर एडवाइस दोगे तो बोलते हो ना कि ये करना चाहिए, तुम्हें खाना खाना चाहिए, तुम्हें डॉक्टर के पास जाना चाहिए, तो आप सामने वाले को एडवाइस दे रहे हो कि रोज़ एक्सरसाइज करनी चाहिए। तो ये सारी चीज़ें क्या है, ये एडवाइस दी जा रही है। तो एडवाइस देने के संबंध में हम क्या कर रहे हैं, चाहिए इस तरह से यूज़ कर रहे हैं, तो हमें यहाँ पे क्या यूज़ करना पड़ेगा, शुड यूज़ करना है। देखिए कैसे यूज़ करते हैं। तो सबसे पहले जो भी आपका ऑब्जेक्ट है उसको यहाँ पे एज अ सब्जेक्ट ले आएंगे, ठीक है। उसके बाद ये जो ऑब्जेक्ट है एज अ सब्जेक्ट आ जाएगा। उसके बाद हमें क्या लगाना है, जो भी हमारी हेल्पिंग Verb है। अब अब यहाँ पे हेल्पिंग Verb क्या लग रही है, हमें पता है कि किसी चीज़ की एडवाइस दे रहे हैं तो कह रहे हैं भाई ऐसी चीज़ करनी चाहिए, तो हम लगा देंगे शुड। शुड और शुड क्या है, एक मॉडल Verb है। अगर मॉडल Verb है तो हमें पता है कि मॉडल Verb के साथ हम क्या लगाते हैं, बी लगाते हैं, इसलिए मॉडल Verb के साथ बी। देखो कनेक्ट हो रही है ना चीज़ें। मॉडल Verb में हम क्या करते थे, जो भी हमें मॉडल Verb दिखती थी हम उसका पैसिव बनाते समय बी लगाते थे। तो ये चीज़ यहाँ पे भी अप्लाई करनी है। अगर हम शुड ले रहे हैं तो उसके साथ बी लगाना है, शुड बी। उसके बाद Verb की जो भी Verb दे रखी है आपको Verb की थर्ड फॉर्म और अदर वर्ड्स। सिंपल। कहाँ, जब एडवाइस हो, आपको लगता हो इस सेंटेंस में एडवाइस फील हो रही है, एडवाइस दी जा, दे जाने दी जा रही है, तब हम क्या करेंगे, इस तरह से लगाएंगे। देखते हैं सेंटेंस कैसे। जैसे फर्स्ट सेंटेंस दे रखा है, हेल्प द पुअर, गरीबों की मदद करो, ठीक है। अब यहाँ पे हेल्प द पुअर, गरीब की मदद करो, इसको कैसे बनाएंगे, सबसे पहले देखो ये Verb है, ये ऑब्जेक्ट है।
ठीक है, Verb है, ऑब्जेक्ट है। अब बनाते समय क्या करना है, बनाते समय देखना है कि ये दे रखा है द पुअर, तो द पुअर क्या हो जाएगा हमारा ऑब्जेक्ट है, वो एज अ सब्जेक्ट आ जाएगा, तो सब्जेक्ट की तरह हम इसको लगा देंगे। उसके बाद हमें पता है ये एडवाइस दी जा रही है, तो हम लगाएंगे शुड। शुड एक मॉडल Verb है इसलिए उसके साथ बी लगाएंगे, शुड बी, और हेल्प की क्या हो जाएगी, थर्ड फॉर्म होगी। कैसे, the poor should be helped. बहुत ईजी है ना, कैसे, बस सिर्फ आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है कि इंपेरेटिव सेंटेंस, क्योंकि कई बार क्या होता है सेंटेंस सिंपल सा आएगा, आपको उस टाइम देखना है कि वो कैसी चीज़ फॉलो कर रहे हैं। नेक्स्ट देखते हैं डोंट वैक्स द एनिमल। जो भी वैक्स मीन्स होता है चिढ़ाना या परेशान करना, तो जो डोंट वैक्स द एनिमल, जो एनिमल्स हैं, जो जानवर हैं, उनको परेशान नहीं करना चाहिए या उनको खिजाना नहीं चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे ये हमारी Verb है, ये हमारा ऑब्जेक्ट है, और यहाँ पे डोंट किसी काम को नहीं करने की बात कह रहे हैं। जरूर थोड़ी है कि हर बार कोई चीज़ करनी चाहिए, कोई चीज़ आपको नहीं करने के लिए भी बात कहेंगे कि डोंट स्मोक, यहाँ स्मोक नहीं करना चाहिए, तो वो चीज़ भी अगर आपके सामने आती है तो उसको कैसे यूज़ करना है। अब यहाँ देखो डोंट स्मोक वाला भी एक पॉइंट है, वो बताऊंगी किस तरह से उस टाइप के सेंटेंस को कैसे करना है। अब यहाँ पे देखो don't vex the animal, animals को परेशान नहीं करना चाहिए, उनको चिढ़ाना नहीं चाहिए। तो यहाँ पे एनिमल्स जो है उसे एज अ सब्जेक्ट ले लेंगे, नहीं करने की बात हो रही है इसलिए शुड लगा देंगे, शुड बी। वैक्स की थर्ड फॉर्म वैक्सड हो जाएगी। लेकिन अब यहाँ पे क्या कहा जा रहा है, डोंट, नहीं करने की बात कही जा रही है, तो हमें शुड के साथ क्या लगाना पड़ेगा, नॉट लगाना पड़ेगा, शुड नॉट बी, ठीक है। किस तरह से, the animals should not be vexed, यानी एनिमल्स को परेशान नहीं करना चाहिए, चिढ़ाना नहीं चाहिए, ठीक है। तो ये हो गया हमारा कब, जब आप एज अ एडवाइस दे रहे हो, इंपेरेटिव में एडवाइस भी हो गया। अब थर्ड पॉइंट क्या है, पहली चीज हमने देखी थी कमांड, दूसरी चीज देखी थी हमने एडवाइस, तीसरा चीज हो गया अगर आप किसी के साथ रिक्वेस्ट के साथ कोई चीज कह रहे हो, यानी कि आपके सेंटेंस में आप प्लीज लगा के कोई चीज कह रहे हो। अब मान लो ओपन द विंडो में आपने प्लीज लगा के बोल दिया, प्लीज ओपन द विंडो, तो अब वो चेंज हो गया। अब आप उसे एज अ ऑर्डर नहीं लोगे, क्योंकि आप किसी को ऑर्डर प्लीज करके नहीं बोल रहे हो, आप उसे रिक्वेस्ट कर रहे हो। तो अगर आपका सेंटेंस प्लीज के साथ स्टार्ट हो रहा है और प्लीज के साथ लिखा आ रहा है ओपन द विंडो, अब आप उसे बनाओगे किस तरह से, जो अभी हम रूल देखेंगे उसकी तरह बनाएंगे। कैसे, अगर आपके सेंटेंस में काइंडली या प्लीज इस तरह के वर्ड्स आ जाते हैं, यानी रिक्वेस्ट दिखती हो उस सेंटेंस से, तब हमें कैसे बनाना है, तब हमारे लिए स्ट्रक्चर होगा प्लीज या काइंडली कुछ उसमें से कोई दे रखा होगा, ठीक है। उसके बाद Verb होगी, देन आपका ऑब्जेक्ट होगा, उसके बाद अदर वर्ड होंगे। हमेशा एक्टिव का स्ट्रक्चर तो एक जैसा ही होगा, सिर्फ हमें पैसिव के समय थोड़ा ध्यान रखना है। ऑर्डर है तो लेट बी लगाना होगा, और अगर एडवाइस है तो शुड बी लगाना है, ठीक है। लेट बी में लेट पहले लगाना है, यानी ऑर्डर में लेट पहले लगाना है, शुड बी में वो जैसे हम सेंटेंस में फ्रेम करते हैं Passive Voice में नॉर्मल हेल्पिंग Verb के साथ, उस तरह से लगाना है। <clears throat> अब यहाँ पे देखो प्लीज या काइंडली होगा, अब उसका जब हम पैसिव बनाएंगे तो कैसे बनाएंगे, यहाँ पर आप रिक्वेस्ट कर रहे हो ना, तो आप लगाएंगे यू आर रिक्वेस्टेड टू। अब यहाँ पे क्वेश्चन आ रहा है कि मैम यू क्यों लगा रहे हैं, तो अभी अभी हमने बात की थी कि जब भी इंपेरेटिव सेंटेंस होते हैं उनके लिए सब्जेक्ट अंडरस्टूड होता है कि यू होता है। जो भी काम कहा जा रहा है, जो भी ऑर्डर दिया जा रहा है, जो भी रिक्वेस्ट की जा रही है, एवरीथिंग, कैसा भी इंपेरेटिव सेंटेंस हो, उन सभी के लिए हम सब्जेक्ट क्या यूज़ करते हैं, यू। तो यू आ जाएगा। अब यू क्या की जा रही है, प्लीज़ से हम एक रिक्वेस्ट बता रहे हैं, तो जो भी प्लीज़ या काइंडली दे रखा होगा उस सेंटेंस को हटा देना है सेंटेंस में से, और पैसिव बनाते समय अब क्या लगा देना है, यू आर रिक्वेस्टेड टू, ये कंप्लीट सेंटेंस लिखना है। उसके बाद जो भी आपकी Verb दे रखी है, Verb की फर्स्ट फॉर्म ही लिखनी है। अब यहाँ पे ये प्रॉब्लम आ गई, समझ में नहीं आ रहा कि मैम अब तक तो हमने पैसिव का कैसा भी रूप देख लिया था, लेकिन Verb की थर्ड फॉर्म ही लगाते थे, तो फिर यहाँ पे Verb की फर्स्ट फॉर्म क्यों लगा रहे हैं? उसका रीज़न ये है क्योंकि हमने यहाँ पे रिक्वेस्टेड में ऑलरेडी ही थर्ड फॉर्म लगा दी है, तो एक सेंटेंस में अगर हमने एक Verb में पहले से ही लगा दी है, इसलिए हम यहाँ पे इस Verb को ऐसे ही छोड़ देंगे, इसका थर्ड फॉर्म नहीं लेंगे। रिक्वेस्टेड में हम ऑलरेडी हमने ईडी लगा के उसका थर्ड फॉर्म लगा दिया है, तो यहाँ पे Verb का सिंपल फॉर्म आएगा, फर्स्ट फॉर्म आएगा, बेस फॉर्म लिख देंगे Verb और उसके बाद ऑब्जेक्ट और अदर वर्ड्स, यानी कि कोई सेंटेंस में चेंज नहीं करना है। जहाँ पे भी आपका प्लीज या काइंडली जो भी ऐसे वर्ड्स दे रखे हैं उनकी जगह हमें क्या लगा देना है, यू आर रिक्वेस्टेड टू। ठीक है, किस तरह से बनेगा सेंटेंस देख लेते हैं। पहला सेंटेंस देखिए, प्लीज डोंट डिस्टर्ब मी। अब यहाँ पे कहा जा रहा है मुझे परेशान मत करो, नहीं की बात हो रही है, ठीक है, लेकिन प्लीज दे रखा है, प्लीज दे रखा है तो क्या करना है, हमें सेंटेंस में प्लीज को हटा के क्या लगाना है, क्योंकि हम रिक्वेस्ट कर रहे हैं, तो यू आर रिक्वेस्टेड टू इस तरह से बनाएंगे। नॉट दे रखा है तो नॉट लगा देंगे। Disturb me as it is लिखना है क्योंकि ये Verb है, ये ऑब्जेक्ट है, इसको हमें एज इट इज लिखना है क्योंकि Verb में हमने पहले से ही रिक्वेस्ट में रिक्वेस्टेड लगा दिया है। कैसे बनेगा, यू आर रिक्वेस्टेड. अब यहाँ देखो यू आर रिक्वेस्टेड टू था, लेकिन हमारा नेगेटिव सेंटेंस है तो हमें टू से पहले नॉट लगा देना है, क्योंकि हम किसकी रिक्वेस्ट कर रहे हैं, प्लीज डोंट जो है इसमें हम बता रहे हैं कि डिस्टर्ब नहीं करना है, तो you are requested not to disturb me. एक और सेंटेंस देख लेते हैं, काइंडली हेल्प मी। अब काइंडली भी आ गया कि मेरी, कृपया करके मेरी मदद करो, तो यहाँ पर भी आप किसी को रिक्वेस्ट कर रहे हो तो काइंडली हटा देंगे और उसकी जगह क्या लगा देंगे, यू आर रिक्वेस्टेड टू। अगर मान लो नेगेटिव होता, कोई सेंटेंस दूसरी तरह से बना होता, तो हम लगाते you are requested not to help me, और हेल्प मी जो है वो एज इट इज आ जाएगा। ठीक है, इस तरह से आप बना दोगे। अब मान लो आपके सामने एक सेंटेंस आ जाता है लव योर कंट्री, ठीक है, लव योर कंट्री। अब इसका आपको सेंटेंस बनाना है तो यहाँ पे आपको क्या फील आ रहा है, लव योर कंट्री, अपनी कंट्री से प्यार करो, तो यहाँ आप एडवाइस दे रहे हो, है ना। तो अगर एडवाइस दे रहे हो तो एडवाइस की तरह बनाना है, क्योंकि आप इसमें ऑर्डर नहीं दे रहे हो कि अपनी कंट्री से प्यार करो, आप यहाँ पे एडवाइस दे रहे हो कि हमें अपनी कंट्री से प्यार करना चाहिए, तो तब हमें क्या लगाना पड़ेगा, वहाँ पे शुड लगाना पड़ेगा। तो आपको सेंटेंस देखना है कि सेंटेंस क्या फील दे रहा है, जैसा सेंटेंस होगा उसको हम उसी तरह से बनाएंगे। ठीक है, तो ये हो गया हमारी इंपेरेटिव सेंटेंस में, तो यहाँ पे बन गया you are requested to help me, ठीक है। तो ये तो हो गए आपके सारे Passive Voice कंप्लीट कि किस किस तरह से आपके सामने ये चीज़ें आती हैं। अब मान लो आपके सामने सिंपल एक वर्ड आ जाए, जैसे मैंने कहा हार्ड वर्क, ठीक है, एक सेंटेंस लेते हैं हार्ड वर्क। आपको ये सेंटेंस दे दे, आपको कैसे पता चलेगा ये क्या है, और इसका अगर आपको पैसिव बनाने के लिए दिया जाए तो पहली चीज़ आपको देखना है हार्ड दे रखा है, हार्ड वर्क मतलब किसी हार्ड वर्क करने के लिए कहा जा रहा है। तो यहाँ आपको क्या लग रहा है, एडवाइस लग रही है या ऑर्डर लग रहा है? ऑर्डर तो नहीं लगेगा, हार्ड वर्क करना चाहिए, आपको एडवाइस लग रही है। तो जब भी आपको इस तरह से कोई एक सेंटेंस दे दे, जैसे हार्ड वर्क दे दिया या गेट आउट दे दिया, एक सेंटेंस दे दिया गेट आउट, अब दोनों में क्या है, एक में आपको लग रहा है एडवाइस दी जा रही है कि हार्ड वर्क करना चाहिए, दूसरे में आपको ऑर्डर दिया जा रहा है, फील लग रहा है ना गेट आउट बाहर जाने के लिए कह रहे हैं, तो ऑर्डर की बात हो रही है। अगर आपको दोनों चीज़ों में देखना है कि कैसे मुझे बनाना है, क्या करना है, क्योंकि जब भी हमने अभी तक देखा था तो हमारे पास, अगर हमने एज अ ऑर्डर में भी देखा था तो हमारे पास क्या था, एक Verb थी और एक ऑब्जेक्ट था। फिर हम Verb, अगर जैसे ऑर्डर होता था तो हम उसमें लेट लगा के फिर ऑब्जेक्ट को लेके फिर Verb की थर्ड फॉर्म लगाते थे, लेकिन यहाँ पे तो हमें ऑब्जेक्ट दिख ही नहीं रहा, गेट आउट, ठीक है, गेट आउट दे रखा है, इसमें ऑब्जेक्ट है नहीं। सेम ऐसे ही हार्ड वर्क, यहाँ पर भी हमें ऑब्जेक्ट नहीं दे रखा है। तो जब भी इस तरह के सिंपल सेंटेंस हो, सिर्फ एक वर्ड में दे रखा हो, जैसे डोंट स्मोक भी दे दिया, डोंट स्मोक यानी यहाँ पे भी क्या कहा जा रहा है, ऑर्डर दिया जा रहा है या एडवाइस दी जा रही है। आप एडवाइस ही समझोगे कि आपको स्मोक करने के लिए मना किया जा रहा है। तो आपके सामने अगर इस टाइप का एक ही वर्ड आता है जहाँ आपको ऑब्जेक्ट नहीं दे रखा है, उनके लिए आपको क्या करना है, सिंपल, अगर आपको नहीं समझ में आता है कि वहाँ पे सेंटेंस को क्या फ्रेम करना है, तो एक तरीका है आपको करने का, क्या करो, अगर आपको यहाँ पे एडवाइस दिख रही है और यहाँ पे अगर आपको ऑर्डर दिख रहा है, तो दोनों के लिए करना क्या है, सिर्फ और सिर्फ लिख देना you are advise to hard work, simple, जैसे हमने अभी इसको देखा, ठीक है। यहाँ पर रिक्वेस्ट कही जा रही थी इसलिए हमने रिक्वेस्टेड लिख दिया। अगर आपको किसी सेंटेंस से ऑर्डर लग रहा है तो आप यहाँ पे ऑर्डर लिख देना। यहाँ पे जैसे गेट आउट ऑर्डर के लिए लग रहा है तो क्या करना है, you are ordered to get out, ordered E D लगाना है, ठीक है। अगर ई डी लगाओगे तभी आप गेट आउट को एज इट इज लिख पाओगे, क्योंकि Verb की थर्ड फॉर्म जो पहले से यूज हो गई ऑर्डर्ड में, तो आप गेट आउट को एज इट इज लिख सकते हो। कब, जब आपको इस तरह से एक वर्ड में कोई दे रखा हो, ठीक है, जैसे गेट आउट हो गया, डोंट स्मोक हो गया, हार्ड वर्क हो गया, ये सारी चीज़ें क्या हैं जहाँ से आपको अगर ऑर्डर लगता है तो ऑर्डर्ड लगा देना, यू आर ऑर्डर्ड टू। और अगर आपको लगता है कि वहाँ पर क्या दिया जा रहा है, एडवाइस दी जा रही है, तो आप यू आर एडवाइज्ड टू लिख देंगे। एक चीज़ और, अगर मान लो डोंट स्मोक आ गया, डोंट स्मोक, ठीक है, अगर डोंट स्मोक आ जाता है तो क्या करना है, हमें पता है स्मोक नहीं करने की एडवाइस दी जा रही है, तो आप क्या लगाएंगे, you are advised not to smoke, क्योंकि नहीं की बात हो रही है, जैसे हमने यहाँ नॉट देखा था वैसे ही सेम आपको यहाँ लिखना है you are advised not to smoke. इस तरह से आपको बनाना, नेगेटिव है तो नॉट टू लगा, लगा देना है, ठीक है, सिंपल। तो अब आई थिंक इंपेरेटिव के जितने भी कंसेप्ट थे वो क्लियर हो गए हैं। अगर एडवाइस है, सजेशन है, एडवाइस सजेशन बात एक ही है। अगर ऑर्डर और कमांड दिया जाता है तो हमें लेट लगाना है और बी लगाना है, ठीक है। लेट के बाद आपका सब्जेक्ट लेना है, फिर बी, उसके बाद आपकी Verb लेनी है, ठीक है। और इसके बाद हमने ये सारी चीज़ें देख ली। उससे पहले हमने देख लिया था डबल सेंटेंस होंगे, Double Passive बनेगा, किस तरह से बनेगा, एंड एक कंजक्शन होगा। और हमने देख लिया था कि अगर डायरेक्ट इनडायरेक्ट दो ऑब्जेक्ट दे रखे हैं तो भी हम दो तरह से सेंटेंस को बना सकते हैं। अब देखिए हमने देख लिया था ए बी सी, ए पे हमने देखा था जब हम आ, किसी को ऑर्डर कमांड करते हैं। सेकंड नंबर हमने देखा था कि जब हम किसी के साथ एडवाइस की बात करते हैं। थर्ड हमने देखा था प्लीज़ और काइंडली, ये है हमारा डी पॉइंट, ठीक है। डी के साथ कैसे यूज करते हैं। अब डी क्या दे रखा है, अगर आपका सेंटेंस ही लेट से स्टार्ट हो, यानी कैसे बना होगा, लेट ऑब्जेक्ट Verb और नाउन दे रखा होगा। कुछ कुछ डिफरेंट है, यहाँ पे लेट दे रखा है, उसके बाद ऑब्जेक्ट दे रखा है, फिर Verb दे रखी है, फिर नाउन दे रखा है। अब अगर उसका हमें पैसिव बनाना है तो कैसे बनेगा, लेट को तो हम एज इट इज लिख देंगे, ऑब्जेक्ट हमें क्या लिखना होगा, यहाँ पर ऑब्जेक्ट ये वाला ऑब्जेक्ट नहीं आएगा, यहाँ पर हमारा जो नाउन है वो वाला ऑब्जेक्ट आएगा, ठीक है। जो भी आपका नाउन दे रखा होगा उसको हम एज अ ऑब्जेक्ट ले लेंगे। उसके बाद लेट है तो बी तो लगना ही है, तो लेट के साथ बी लगा देंगे। Verb की हम क्या ले लेंगे, थर्ड फॉर्म ले लेंगे। देन बाय, और जो भी आपका ये ऑब्जेक्ट है वो यहाँ पे क्या बन जाएगा, उसका ऑब्जेक्टिव केस ले लेंगे, यानी ये जो ऑब्जेक्ट दे रखा है उसको हम यहाँ पे ले लेंगे उसी के ऑब्जेक्ट फॉर्म में, जैसा मतलब वो दे रखा होगा ऑब्जेक्टिव फॉर्म में, क्योंकि यहाँ पे भी वो एज अ ऑब्जेक्ट दे रखा है तो जिस भी फॉर्म में होगा हमें उसी फॉर्म में लेना है, क्योंकि ऑब्जेक्ट है और वो ऑब्जेक्ट फॉर्म में ही होगा तो हमको उसको एज इट इज लेना है, ठीक है। क्योंकि अगर वहाँ पे सब्जेक्ट होता, यहाँ पे सब्जेक्ट होता कोई, तो सब्जेक्ट को हम कैसे लेके आते, एज अ ऑब्जेक्टिव केस लेके आते, लेकिन अगर दे ही ऑब्जेक्ट रखा है तो उसको उठा के ऑब्जेक्टिव केस में ही लेना है, उसका चेंज नहीं करना है। कैसे होता है सेंटेंस को देखेंगे, क्लियर हो जाएगा। फर्स्ट सेंटेंस दे रखा है let him complete the work. Let him यानी लेट उसे क्या करना चाहिए, कंप्लीट, उसे let him complete the work, उसे काम करने खत्म करने दो। तो लेट दे रखा है, उसके बाद हमें कहा था हिम होगा, एक ऑब्जेक्ट होगा, ठीक है। उसके बाद कंप्लीट है, ये Verb है और क्या है, ये हमारा ऑब्जेक्ट है जो एक नाउन में दे रखा है। तो करना क्या है, सबसे पहले लेट लगा देंगे एज इट इज, उसके बाद लेट के साथ क्या लगाएंगे, लेट के बाद जो भी हमारा नाउन है वो एज अ सब्जेक्ट बन के आगे आ जाएगा, तो लेट द वर्क उसके बाद आ जाएगा, लेट के साथ हम बी लगाते हैं, बी, देन Verb की थर्ड फॉर्म, और हिम को हम एज इट इज लिख देंगे। क्यों? क्योंकि हिम ऑलरेडी एक ऑब्जेक्ट है और वो एज अ ऑब्जेक्टिव केस में दे रखा है, तो हम उसे एज इट इज लिख देंगे। कैसे, let the work be completed by him, और ये ऑब्जेक्टिव केस में है इसलिए हम इसे बाय की तरह यूज कर देंगे। जो भी हमारा सब्जेक्ट जो है वो कैसे दे रखा है, ऑब्जेक्टिव में दे रखा है, तो उसे एज इट इज लिख देंगे। एक और सेंटेंस देख लेते हैं, let him start the game.
उसे गेम स्टार्ट करने दो। तो यहाँ भी अगर लेट से सेंटेंस स्टार्ट होता है, अभी हमने इससे पहले जो लेट वाला देखा था वो वहाँ पर Verb होगा, इंपेरेटिव सेंटेंस होगा, ये भी इंपेरेटिव सेंटेंस है लेकिन वो किसी मेन Verb से स्टार्ट हो रहा होगा और वहाँ पे हमें ऑर्डर लग रहा होगा, तो वहाँ हम लेट लगाएंगे। और कुछ सेंटेंसेस होंगे ऐसे से होंगे जो वहाँ पर ऑलरेडी लेट से बने हुए होंगे। तो कैसे बनेगा, लेट एज इट इज लिख देंगे। द गेम जो है वो हमारा एक ऑब्जेक्ट की तरह एक नाउन है, तो इस नाउन को हम पहले ले लेंगे, ठीक है। लेट, अब जो भी नाउन है उसे ले लेंगे। बी Verb की थर्ड फॉर्म स्टार्ट की स्टार्टेड हो जाएगी, by him as it is लिखेंगे क्योंकि ये ऑब्जेक्ट है और इसे एज अ ऑब्जेक्टिव लिख देंगे। कैसे, let the game be started by me, by him होगा, ठीक है, ये रॉन्ग है, यहाँ पे बाय हिम लगेगा जो क्योंकि जैसा दे रखा है एज इट इज वैसा ही लिखना है, बाय हिम। ओके, तो इस तरह से हमारे क्या बन गए, ऑब्जेक्टिव बन गए। यहाँ पर हमारा पैसिव जो है वो कंप्लीट हो गया है। अब बारी है हमारी एक्सरसाइज की कि किस तरह से हम समझ सकते हैं कि आज जो भी हमने पॉइंट्स पढ़े हैं वो क्लियर हुए हैं या नहीं। उसके लिए एक छोटा सा टेस्ट है, वो क्या है, आपके सामने कुछ सेंटेंसेस होंगे, आपको वो देखने हैं, समझने हैं, वीडियो को पॉज करना है, वही वही सेम बात अपने सेंटेंसेस लिखने हैं, देखना है कि सही है या नहीं है, ठीक है। तो जिसके जितना भी अभी आज हमने जो पढ़ा है उन सभी से रिलेटेड कुछ सेंटेंसेस हैं, देखते हैं। दे रखा है प्लीज़ शट द डोर, यहाँ प्लीज़ दे रखा है, रिक्वेस्ट की जा रही है, तो कैसे बनेगा। नेक्स्ट है डोंट स्मोक, मैंने अभी भी बता दिया था वो सेंटेंस, तो आई थिंक आप लोग कर ही लेंगे। नेक्स्ट है post this letter, post this letter यानी कि इस लेटर को पोस्ट कर दो। यहाँ पे क्या बात हो रही है, कुछ ऑर्डर समथिंग लग रहा है तो ऑर्डर है बिल्कुल। Let him sing a song, let दे रखा है, अभी अभी जस्ट हमने समझा था कि अगर सेंटेंस में ही लेट लिखा हो तब कैसे होगा। ये लेट, ये क्या है हमारा जो भी ऑब्जेक्ट है वो, उसके बाद Verb एंड ये हमारा नाउन है, तो नाउन को हम पहले ले आएंगे, वो आपको पता है कैसे करना है। हेल्प द ऑर्फनेज, जो भी अनाथ हैं उन लोगों की मदद करनी है, तो यहाँ पर जो ऑर्फनेज है, अनाथालय है, उनकी हेल्प करने की बात हो रही है। <clears throat> तो आपको क्या करना है, इनको सेंटेंस को बनाना है। आई थिंक वीडियो को पॉज करके अब आपने बना दिए होंगे। अब देखते हैं कि सेंटेंस कैसे कैसे बनेंगे। तो यहाँ देखिए, सबसे पहली चीज़ है प्लीज़ शट द डोर। यहाँ पे आप रिक्वेस्ट कर रहे हो तो बन जाएगा you are requested to shut the door. Requested लगाना है क्योंकि Verb की थर्ड फॉर्म है, तो शट को हम एज इट इज लिख देंगे। नेक्स्ट क्या है, डोंट स्मोक। हमने पढ़ा था कि डोंट स्मोक एक एडवाइस दी जा रही है, तो you are advise not to smoke. अभी अभी हमने देखा था, आई थिंक ये तो सबका सही हो गया होगा। नेक्स्ट है पोस्ट दिस लेटर, इस लेटर को पोस्ट कर दो। अब यहाँ पे ऑर्डर दे रहे हो आप, ऑर्डर दे रहे हो तो आप क्या करेंगे, आप इसे किस तरह से लगाएंगे, आप इस तरह से यूज करेंगे let this letter be posted, क्योंकि लेट हम लगाएंगे, फिर दिस लेटर जो है हमारा ऑब्जेक्ट है उसे एज अ सब्जेक्ट लेंगे और लेट के साथ हम बी लगाते हैं, बाकी बचा क्या, Verb की थर्ड फॉर्म उसे लगा दिया। Next let him sing a song, ये हमने लेट से अभी भी देखा था कि लेट से जब सेंटेंस स्टार्ट होते हैं तो लेट एज इट इज लिखेंगे, जो भी आपका नाउन है उसे लिखने के बाद बी आपकी Verb एंड बाय हिम, जो भी आपका ऑब्जेक्ट दे रखा है उसे एज इट इज लिख देना है। नेक्स्ट है हेल्प द ऑर्फनेज, जो भी अनाथालय है उनकी सहायता करो।
अब क्या कह रहे हैं, एडवाइस दी जा रही है कि आपको करना चाहिए, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, the orphanage should be helped, क्योंकि यहाँ एडवाइस दी जा रही है। तो आई थिंक ये बहुत सिंपल सा कंसेप्ट था जो क्लियर हो गया होगा बच्चों बच्चों को। Passive Voice जो है वो आज हमारे कंप्लीट हो गए। जिस भी तरीके के Passive Voice बनते हैं हमने वो सारे ही पढ़ लिए हैं कि किस किस तरह से कौन कौन सी चीज़ें चेंज होती हैं, ठीक है। अगर फिर भी आपको कोई क्वेरी है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा कि मैम हमें इस टॉपिक को या इस चीज़ को हमें फिर से समझना है। जो भी आपकी क्वेरीज हैं आप वो लिख सकते हैं, ठीक है। और नेक्स्ट जो हमारी क्लास है वो हम करने वाले हैं डायरेक्ट इनडायरेक्ट, तो रेडी रहिएगा, हम उसको पढ़ेंगे। सबसे पहले हम उसके रूल्स देखेंगे, किस किस तरह से रूल्स यूज़ होते हैं, और टेंस और पैसिव उन दोनों को अच्छे से समझ लीजिएगा। मॉडल्स का भी रोल होता है डायरेक्ट इनडायरेक्ट में, तो आप टेंस जितने भी हैं उन सभी को फिर से पढ़ लीजिएगा, क्योंकि अब फिर से टेंस जो है वो चेंज होंगे। अब आपको पैसिव के भी रूल्स जो हैं वो दिमाग में रखने हैं, उसके बाद इनडायरेक्ट डायरेक्ट को भी देखना है कि वहाँ, क्योंकि वहाँ पे भी टेंस वाइज चेंजेस होते हैं, तो दोनों में कंफ्यूज नहीं होना है कि पैसिव में कैसे चेंज होते हैं, डायरेक्ट इनडायरेक्ट में कैसे होते हैं। तो पैसिव को एक बार अच्छे से पढ़ के साइड कर दो कि हाँ भाई ये तो क्लियर हो गया, इसमें कंफ्यूजन नहीं है, फिर हम डायरेक्ट इनडायरेक्ट को स्टार्ट करेंगे, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच। आप इसी तरह से कंटिन्यू अपनी स्टडी को रखिए कि किस किस तरह से जो भी जो भी टॉपिक्स आ रहे हैं उनको क्लियर करते जाइए और आगे बढ़ते जाइए, ठीक है। मिलते हैं अगले क्लास में, अगले लेक्चर में अपने न्यू टॉपिक के साथ। पैसिव हमारा कंप्लीट हो गया है, इसको रिवाइज कीजिए, अपने नोट्स तैयार कीजिए जिससे आपको एग्जाम टाइम में प्रॉब्लम नहीं हो, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय, टेक केयर।